सो नमस्कार, कैसे हैं आप सब? आई होप आप लोग काफ़ी ज़्यादा बढ़िया होंगे। एंड आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं fresher students के बारे में, यानी कि आप लोगों के बारे में जो फिलहाल जस्ट आप किसी भी कॉलेज के अंदर दिल्ली यूनिवर्सिटी के आप जाने वाले हो या फिर ड्यू नहीं, किसी भी कॉलेज के अंदर, किसी भी यूनिवर्सिटी के अंदर आप जाने वाले हो, राइट। तो आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं पांच ऐसे TIPS के बारे में जो आपके काफ़ी ज़्यादा काम आने वाली है कॉलेज के अंदर और मतलब काफ़ी ज़्यादा आपकी हेल्प करने वाली है। और देखिए, आपको पता होगा कि अगर आप CUET की प्रिपरेशन भी करना चाहते हैं, मान लीजिए कोई फिलहाल ट्वेल्थ क्लास के अंदर वो भी इस वीडियो को देख रहे हैं, तो हम लोग CUET की कंप्लीट प्रिपरेशन भी करवाते हैं। व्हाट्सअप नंबर डिस्क्रिप्शन के अंदर है और आप प्रिपरेशन स्टार्ट भी कर सकते हैं, राइट। चलिए बात करते हैं five tips for fresher students, right. सबसे पहली जो आपके लिए टिप रहेगी वो यही होगी कि ओवर इमेजिन किसी भी चीज़ को मत करना, ओवर एक्साइट आप बिल्कुल भी मत होना, क्योंकि बहुत बार क्या होता है जब आप कॉलेज के अंदर नहीं जाते तो आप इमेजिन कर लेते हो कि यार कॉलेज के अंदर तो बहुत ही मस्त आपका स्वागत होने वाला है, आपने तो भाई टॉप कर दिया है CUET के अंदर, या फिर आपने तो टॉप कर दिया अपने ट्वेल्थ क्लास के अंदर, तो भाई आप जब कॉलेज के अंदर जाओगे तो सब लोग आपसे पूछेंगे कि अच्छा आप डिस्ट्रिक्ट टॉपर है, अच्छा आपने स्टेट टॉप कर दिया है। तो भाई ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला है, जितने भी क्लासरूम क्लासमेट्स आपके होने वाले हैं सब लोग ही उसी बैकग्राउंड से आने वाले हैं, तो कोई आपसे नहीं पूछने वाला है, कोई भी आपको एक्स्ट्रा हाइप नहीं मिलने वाली है, किसी भी तरह की मतलब आपको ऐसा फील नहीं होने वाला है कि आप सुपरस्टार है, ठीक है, बिल्कुल आप नॉर्मल ही होने वाले हैं। तो किसी भी चीज़ को आप ओवर इमेजिन मत करना। और हाँ, फर्स्ट डे को तो आप बिल्कुल ही मत करना। अगर आपको लग रहा है कि यार मैं जब फर्स्ट डे कॉलेज के अंदर जाऊंगा या फिर जाऊंगी तो फर्स्ट डे बहुत ज़्यादा मस्त होने वाला है भाई, फर्स्ट डे के अंदर तो बहुत ज़्यादा मज़ा आएगा, सब कुछ ऐसे सजा वजा होगा कॉलेज, तो ऐसा कुछ भी नहीं होता है। आपको जैसे ही फर्स्ट डे आपका होगा आपको एक टाइम टेबल मिलेगा, आपको जो पहली क्लास होगी आपको जाकर के सीधी क्लास लगा लेनी है। तो ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला है कि यार आपके लिए बहुत कुछ अलग होने वाला है, ठीक है। तो इस तरह से आप ओवर एक्साइट मत होना और ओवर इमेजिन किसी भी चीज़ को मत करना, ये काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी चीज़ है। इसके अलावा अगर मैं बात करूँ तो दूसरी चीज़ ये है कि मान लीजिए अगर आप किसी अच्छे कॉलेज के अंदर पढ़ाई करने के लिए जा रहे हो तो उसके अंदर आप अपने आप को आइसोलेट बिल्कुल ही मत करना, क्योंकि देखो बहुत बार क्या होता है कि बच्चे तीन साल के लिए किसी भी कॉलेज के अंदर पढ़ाई कर रहे होते हैं एंड तीन साल तक वो किसी भी दूसरे स्टूडेंट से ज़्यादा बात नहीं करते हैं, किसी दूसरे स्टेट के लोगों से बात नहीं करते हैं। वो सोचते हैं यार अगर मैं हरियाणा से तो मैं हरियाणा वाला ही सर्कल अपना बना लेता हूँ, या फिर आप लोग सोचते हो कि यार अगर मैं मान लीजिए नॉर्थ ईस्ट से हूँ तो मैं नॉर्थ ईस्ट वाला जो सर्कल उसे ज्वाइन कर लेता हूँ या कर लेती हूँ और वही मेरे फ्रेंड्स होंगे। तो ऐसा आप बिल्कुल भी मत करना भाई, अपने आप को आइसोलेट करने की कोशिश मत करना दूसरे लोगों से, दूसरे स्टेट के लोगों से। सबसे मस्त मिलना, सबसे मस्त बातें करना, क्योंकि उससे क्या होता है, उससे बेसिकली जितना भी कल्चर होता है वो मिक्स होता है और आपको पता चलता है यार दूसरे लोगों की लैंग्वेज क्या है, टेस्ट क्या है। मैं हमेशा बोलता हूँ, हमेशा, तो वो आपको ज़रूर ज़रूर करना है। आप बिल्कुल भी ना आइसोलेट अपने आप को मत करना कि यार मुझे तो, तो किसी दूसरे लोगों से बात नहीं करनी है। तो अगर आप ऐसे करोगे तो तीन साल आपके इतने बढ़िया नहीं जाने वाले। और देखिए मान लीजिए अगर अपने शहर के अंदर ही पढ़ाई कर रहे हो, आप दिल्ली नहीं आ रहे, आप किसी बड़े दूसरे कॉलेज के अंदर, यूनिवर्सिटी के अंदर नहीं जा रहे हो, तो भाई अपने शहर के अंदर आप बेसिकली क्या है कि जितने भी लोग होंगे आपके शहर के ही होंगे, आपके स्टेट के ही होंगे, तो वहाँ पर आप पढ़ाई तो वहाँ भी कर सकते हो। लेकिन अगर आप किसी अच्छे कॉलेज के अंदर जा रहे हो, किसी अच्छी यूनिवर्सिटी के अंदर जा रहे हो, जैसे कि दिल्ली यूनिवर्सिटी के अंदर आप आ रहे हो, तो वहाँ पर आपको जो एक हम बोल सकते हैं कि डाइवर्सिटी मिलती है उसका आपको यूज़ करना है। सिर्फ अकेडमिक्स ही नहीं बल्कि बहुत ही अलग अलग पर्सपेक्टिव से आपका जो ग्रोथ है वो होने वाली है। तो आप लोगों से मिलना, अपने एक्सपोजर को आप थोड़ा सा बढ़ाना, ऐसा नहीं कि सिर्फ और सिर्फ आप अपने ही लोगों से मिल मिल करके रह जाओ, राइट। तो डाइवर्सिटी जो है वो आपको पता होनी चाहिए। और अगर मान लीजिए आप लोगों से नहीं मिलते हो तो फिर तो भाई अपने शहर से पढ़ाई करो, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, ठीक है।
तो नए लोगों से मिलो, नई चीज़ों को सीखो, और यही फ़ायदा होता है भाई किसी अच्छे College के अंदर पढ़ाई करने का। और मतलब मुझे लगता है कि शायद यही वो एक एक्सपोजर है जो शायद आपको कहीं और नहीं मिलता है। इसके अलावा अगर मैं बात करूँ तो हमारा थर्ड जो एक पॉइंट है वो भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और मैं हर बार एक वीडियो बनाता हूँ भाई जब भी आपके सेशन स्टार्ट होने वाले वाले होते हैं हर साल के, तो मैं चाहता हूँ कि यार स्टूडेंट्स को ना मैं गाइड करूँ अच्छे तरह से। तो देखो एक ऐसी टर्म है जो शायद आप पहली बार सुन रहे हो या फिर अगर आपने सुनी है तो आ, मैं उसको थोड़ा सा और एक्सप्लेन कर देता हूँ, और वो है नेटवर्क मार्केटिंग। उसके अंदर बेसिकली क्या होता है, <clears throat> बहुत सारे आपको लोग मिलने वाले हैं जो आपके सीनियर्स भी हो सकते हैं, आपके ही College से हो सकते हैं, या फिर कोई बाहर से कोई हो सकता है जिससे आप इंटरेक्शन आपका होगा। और बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जो नेटवर्क मार्केटिंग के अंदर भाई फंसे हुए होंगे। तो उसका क्या मतलब होता है, मान लीजिए कोई ऐसी कंपनी जो बोलती है भाई अपने नीचे तीन लोगों को लगाओ, फिर वो अपने नीचे तीन लोगों को लगाएंगे, उनसे आप पैसे लो, वो आपसे पैसे लेंगे, और इस तरह से अपना बिजनेस बनाओगे, ये बनाओगे। तो काफ़ी ज़्यादा भाई आप लोगों को ना फंसाने की कोशिश की जाएगी College के अंदर। तो भाई उन लोगों से बच करके आपको रहना है। और वो मतलब बिल्कुल सीधे सीधे नहीं बताएंगे कि हम लोग ये करने वाले हैं, आपको ज्वाइन करवाएंगे, आपको पैसे लेंगे, आप तीन लोगों से और पैसे लेना, तो वो आपको सीधा नहीं बताएंगे। वो बेसिकली आपको थोड़ा सा ट्रैप करने की कोशिश करेंगे, आपसे मिलेंगे, आपसे बात करेंगे, काफ़ी लंबे टाइम तक बात करेंगे, आपकी आपके वो बोलते हैं ना कि जैसे आपकी जर्नी के बारे में पूछेंगे, आपकी डेस्टिनेशन के बारे में पूछेंगे कि यार आपकी क्या मंजिल है ज़िंदगी में, क्या करना है क्या नहीं करना है, हम आपको उस रास्ते तक ले जाएंगे। भाई उन लोगों से बच करके रहना है। अगर आप College के अंदर पढ़ने के लिए आए हो तो आप सिर्फ और सिर्फ पढ़ाई ही करना। और मान लीजिए अगर किसी का फाइनेंशियल बैकग्राउंड इतना अच्छा नहीं है, वो सोच रहा है कि यार मुझे पार्ट टाइम जॉब वगैरह करनी है, तब आप पार्ट टाइम जॉब कर सकते हो, लेकिन नेटवर्क मार्केटिंग के अंदर आप बिल्कुल भी फंसने की कोशिश मत करना भाई। और जो नेटवर्क मार्केटिंग के बेसिकली लोग होने वाले हैं वो आपके ही College से होने वाले हैं, वो आपके ही सीनियर्स हो सकते हैं, जिनको आप जानते हो वो लोग हो सकते हैं। तो बेशक आप जिनको जानते हो, बेशक जिन पर आपको ट्रस्ट है, फिर भी आप ज्वाइन मत करना भाई, वो बिल्कुल भी सही चीज़ नहीं होती है, बिल्कुल भी। वो लोग आपसे पैसे ले लेते हैं और फिर आपको बोलते हैं अगर आप तुम इस पैसे को रिकवर करना चाहते हो तो तीन चार लोगों से तुम और भी पैसे लो, फिर वो किसी और से लेंगे। तो इस तरह के बहुत सारे जो ट्रैप्स हैं भाई वो चलते हैं, तो आप इसके अंदर बिल्कुल भी मत फंसना। मैं तो आपको बिल्कुल hundred and one percent clear cut ये चीज़ बोलना चाहता हूँ, ठीक है। तो ऐसी चीज़ों से बचना जो लोग आपको मेटलिस्टिक चीज़ों से मोटिवेट करेंगे यार तो दस दिन के बाद तुम्हारे पास एक बीएमडब्ल्यू आ जाएगी, तुम ये वाला बिजनेस शुरू कर दो हमारे साथ, तीन लोगों को जोड़ना शुरू कर दो, तो उसमें मत फंसना। लेकिन और कॉलेजेस के अंदर बहुत ज़्यादा ये होता है, बहुत ही ज़्यादा, और बहुत सारी कंपनीज फ्रॉड होती है और बहुत ज़्यादा कंपनी जो है भाई वो गवर्नमेंट भी बैन कर देती है उन लोगों को, ठीक है। तो इससे बच कर करके आपको रहना है। इसके अलावा अगर मैं बात करूँ <coughs> तो एक टिप और है, बहुत सारे स्टूडेंट ये पूछते हैं कि आ, हम College के अंदर जा रहे हैं तो क्या हमें शॉपिंग करनी होगी, किस किस तरह की हमें शॉपिंग करनी होगी। तो ना मैंने एक तीन चार साल पहले एक वीडियो बनाई थी जिसके अंदर मैं बता दिया था कि क्या क्या आप शॉपिंग कर सकते हो। लेकिन देखो मैं आपको फैक्ट बताता हूँ यार, अगर आप College के अंदर जा रहे हो, ठीक है, आपको लग रहा है कि यार हम नए कपड़े ले लेते हैं, नए बैग वैग ले लेते हैं, तो आप ले लो यार, अपनी किताबें जो ले लो। लेकिन इसके अलावा ना टू बी वेरी ऑनेस्ट ऐसा ना कुछ भी ऐसा ज़रूरी नहीं होता है कि मतलब आप, आपको बहुत सारी चीज़ें लेनी है, ठीक है। मान लीजिए आप डी यू के अंदर जा रहे हो तो भाई दिल्ली जो है भाई एक मेट्रोपॉलिटन सिटी और वहाँ पर आपको हर चीज़ मिल जाती है। ऐसा नहीं कि आपको मान लीजिए भाई ट्रिमर की ज़रूरत है तो नहीं मिलेगा या उसकी ज़रूरत है नहीं मिलेगा। बट हाँ, अगर आपको लग रहा है कि यार मुझे तो पहले से ही लेकर के जाना है तो भाई आप इस, इस तरह की चीज़ें ले सकते हो। लड़कों के लिए काफ़ी ज़्यादा सही होता है, आपको दाढ़ी वाड़ी बनानी हो तो, ठीक है।
लेकिन हाँ ऐसा कुछ नहीं होता है कि यार अगर आप मान लीजिए कुछ ऐसी शॉपिंग घर से नहीं करके जाओगे जिसमें आपको दिक्कत आ जाएगी दिल्ली के अंदर, तो ऐसा बिल्कुल नहीं होगा। हो सकता है जो आपके घर पे सामान ना मिले वो दिल्ली के अंदर मिल जाए, ठीक है। तो कुछ भी पहले से शॉपिंग करने की ज़रूरत नहीं है, आप आराम से अपने जाओ यार कॉलेज जाओ, अपने आराम से दिल्ली जाओ और वहाँ पर आपको जो भी ज़रूरत पड़े वो आप आराम से आसपास से ले सकते हो। आप रूम से बाहर निकलोगे पूरी मार्केट ही आपको मिलने वाली है, तो कुछ भी ले लो, ठीक है। तो ऐसे शॉपिंग वॉपिंग के लिए ना थोड़ा टेंशन आपको नहीं लेनी है बिल्कुल भी कि मैं ये लूँ नहीं लूँ, ये करूँ वो करूँ, और बहुत बड़े बड़े बैग्स भर कर आने की ज़रूरत भी नहीं है भाई, आपको सब चीज़ें यहाँ पर मिल जाती हैं, आप आराम से यहाँ पर खरीद सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पर तो इवन ये भी होता है कि मान लीजिए अगर आप किसी रूम पर रह रहे हो, रूम रेंट पे ले रहे हो, तो आजकल तो भाई आपको जो फर्नीचर है वो भी रेंट पर मिल जाता है। मान लीजिए अगर आपको भाई <clears throat> सोफाज भी चाहिए, अगर आपको भाई एसी भी चाहिए, आपको कुछ भी चाहिए, वो सब रेंट भी मिल जाता है, पर मंथ का रेंट उसका लगता है। तो घर से ऐसी चीज़ें बिल्कुल भी मत लेकर के आना भाई कि मैं तो बाहर जा रहा हूँ तो मुझे तो पूरा सामान चाहिए। आप यहाँ पर घर बसाने के लिए नहीं आ रहे हो, आप बेसिकली यहाँ पर पढ़ाई करने के लिए आ रहे हो, तो बहुत ज़्यादा सामान आप लेकर के मत आना, ठीक है। <coughs> इसके अलावा अगर मैं बात करूँ तो ये भी एक काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टिप है और वो है पार्टिसिपेशन। अब पार्टिसिपेशन का क्या मतलब है? अब देखो यार, मान लीजिए आप किसी भी फेस्ट के अंदर जाते हो, किसी भी कॉलेज के अंदर, तो वहाँ पर दो तरह के लोग होते हैं। एक होते हैं जो फेस्ट को एंजॉय करते हैं, वो भी बढ़िया लोग होते हैं, ऐसा नहीं वो बढ़िया नहीं होते हैं, लेकिन दूसरे वो लोग होते हैं जो जिसके अंदर पार्टिसिपेट भी करते हैं, यानी कि वो बहुत सारे इवेंट्स होते हैं भाई, आपको डांसिंग में इंटरेस्ट है, आपका सिंगिंग में है, आपका डिबेटिंग के अंदर है, जिस भी चीज़ के अंदर आपका इंटरेस्ट है, आप अपने कॉलेज की सोसाइटी ज्वाइन कर सकते हो। और जब फेस्ट होंगे तो आपके अलग अलग कॉम्पिटिशन्स होते हैं, तो अपना जो पार्टिसिपेशन है वो आपको हर मोमेंट पर दिखाना चाहिए। और उससे क्या होगा, उससे बेसिकली आपका जो है कॉलेज लाइफ है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया होगी। और मान लीजिए अगर आप किसी सोसाइटी के प्रेसिडेंट हो, किसी सोसाइटी के वाइस प्रेसिडेंट हो, कोई भी हो, तो आप अपने सीवी रेज्यूमे के अंदर भी लिख सकते हो कि हाँ यार मैंने ये किया था कॉलेज के अंदर, और वो जो इंप्रेशन होता है भाई एक इंटरव्यू पर वो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया पड़ता है, और आपकी जो कैंपस प्लेसमेंट्स होती है उसके अंदर आपकी काफ़ी ज़्यादा हेल्प वो करता है। तो अपना जो पार्टिसिपेशन है वो हमेशा हर चीज़ के अंदर शो करना, और सिर्फ जॉब पर्सपेक्टिव से नहीं कि यार आपको बस सीवी के अंदर लिखना है इस वजह से भी नहीं, बल्कि आपको मज़ा आता है। जो कॉलेज लाइफ होती है वो आपको तभी आपको मतलब इंजॉय करने को मिलती है जब आप पार्टिसिपेशन अपना शो करते हो। अब बहुत जो बहुत सारे लोग होते हैं जो काफ़ी ज़्यादा शर्माते हैं कि यार नहीं मुझसे तो ये नहीं हो पाएगा, मैं तो ऐसे कुछ पार्टिसिपेट नहीं कर सकता हूँ, नहीं कर सकती हूँ। तो देखो यही वो कॉलेज लाइफ है यार, जब आप मतलब जा सकते हो इन चीज़ों के अंदर। सपोज कीजिए कॉलेज लाइफ आपकी खत्म हो जाती है, उसके बाद आपको कोई चांस नहीं मिलने वाला है यार, आप कहाँ पे फिर पार्टिसिपेट करोगे। तो यही वो टाइम है जब आप अपने आप को भाई थोड़ा सा सोसाइटी के लिए खोल सकते हो कि यार मैं भी कुछ कर सकता हूँ, मैं भी कुछ कर सकती हूँ, या फिर आप दोस्त बनाने के लिए भी आप पार्टिसिपेट कर सकते हो। लेकिन पार्टिसिपेशन जो हर चीज़ के अंदर काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है कॉलेज लाइफ के अंदर, ठीक है। हाँ, पॉलिटिक्स के अंदर थोड़ा सोच समझ के करना भाई, मैं तो वहाँ सजेस्ट नहीं करूँगा, अगर आपका बिल्कुल भी इंटरेस्ट नहीं है तो वहाँ पे आप पार्टिसिपेशन मत करना, उसे थोड़ा सा बच करके रहना, क्योंकि दिल्ली यूनिवर्सिटी की पॉलिटिक्स इतनी आसान काम नहीं होता है। वहाँ पर बेसिकली भाई जितने भी लोग पॉलिटिक्स में होते हैं, जितने भी लोग इलेक्शंस लड़ते हैं, वो सब होता है, वो यार करोड़ों रुपए खर्च करते हैं, बड़े बड़े पोस्टर्स उनके लगते हैं, महंगी महंगी गाड़ियों में वो लोग चलते हैं। सो, अगर आप एक मिडिल क्लास फैमिली से हो और आप सोच रहे हो कि यार मैं भी पॉलिटिक्स के अंदर जा सकता हूँ, मैं भी भाषण दूंगा जा करके और मैं भी भाई इस तरह से प्रेसिडेंट बन सकता हूँ, दिल्ली यूनिवर्सिटी का प्रेसिडेंट बन सकती हूँ दिल्ली यूनिवर्सिटी का, तो भाई इतना आसान काम नहीं होता है। जो लोग प्रेसिडेंट बनते हैं बेसिकली उनके पास एक बहुत बड़ा बैकअप होता है, जो पैसे की पावर है, जो मनी पावर है, मैन पावर है, बहुत सारे लोग होते हैं भाई, गुंडे भी बहुत सारे होते हैं, तो इस तरह से वो लोग धीरे धीरे जाकर के बनते हैं। तो अगर आप सोचो कि यार मैं मिडिल क्लास फैमिली से हूँ, मैं दिल्ली यूनिवर्सिटी का प्रेसिडेंट बन सकता हूँ, बन सकता हूँ इस तरह, इस तरह से स्टेप बाय स्टेप, ऐसा पॉसिबल नहीं है, ठीक है।
तो मतलब वो इस तरह की पॉलिटिक्स नहीं होती जो हम अक्सर इमेजिन करते हैं कि यार बहुत ही फेयर पॉलिटिक्स होगी, वहाँ पर भाई लठ भी बजते हैं, वहाँ पर लड़ाइयाँ भी होती है, तो इन चीज़ों से थोड़ा सा बच करके आपको रहना है। लेकिन हाँ, पार्टिसिपेशन मान लीजिए आप सोसाइटीज़ ज्वाइन कर रहे हो, आप College फेस्ट के अंदर पार्टिसिपेट कर रहे हो, कॉम्पिटिशन्स में जा रहे हो, वो एक बढ़िया पार्टिसिपेशन होता है। लेकिन पॉलिटिक्स के अंदर थोड़ा सोच समझ कर ही जाना। बट हाँ, अगर आपको लग रहा है कि यार मुझे तो भाई मेरे पास बैकअप भी है, मेरी फैमिली बैकग्राउंड भी इसी तरह का है, मेरे पास तो पैसे भी बहुत ज़्यादा है और मुझे पॉलिटिक्स के अंदर भी जाना है, तो आप जा सकते हो, डेफिनेटली जा सकते हो। लेकिन भाई अगर आप मिडिल क्लास फैमिली से हो तो मैं आपको सजेस्ट नहीं करूँगा कि भाई आप ये सोचो कि मुझे तो प्रेसिडेंट बनना है, वो बनना है, मतलब सोच सकते हो यार, ऐसा नहीं कि बिल्कुल भी नेगेटिविटी में आपको आपके अंदर नहीं आनी चाहिए, बट जो रियलिटी है वो मैं आपको बता रहा हूँ यार वहाँ पर ना कुछ इस तरह की चीज़ें होती हैं जो हम इमेजिन करते हैं, वो उस तरह की रियल चीज़ें नहीं होती है, वो कुछ अलग ही होता है भाई, जो मैन पावर और मनी पावर से ही सब कुछ चलता है, खासकर दिल्ली यूनिवर्सिटी के अंदर। बाकी यूनिवर्सिटीज़ का मुझे नहीं पता है। तो अगर आप मिडिल क्लास फैमिली से हैं तो भाई आप थोड़ा सा इस चीज़ के बारे में रिसर्च करना, सोचना, और आपको लगता है भाई फिर भी आपको कोई इलेक्शन वगैरह लड़ना है तो आप लड़ो, मस्त लड़ो, लेकिन आपको लगता है कि यार हाँ मैं सही बोल रहा हूँ तो फिर आप थोड़ा सा पीछे हटने की कोशिश करना, ठीक है। सो आई होप आपके लिए जो TIPS थे वो काफ़ी ज़्यादा सही रही होंगी, काफ़ी सारे TIPS, काफ़ी सारे TIPS आपको पसंद नहीं आई होंगी। जैसे कि नेटवर्क मार्केटिंग के बहुत बहुत सारे लोग होते हैं मुझे गालियाँ देते हैं कि यार ये तूने क्या बोल दिया है हमारे नेटवर्क मार्केटिंग के बारे में, भाई तुम लोग फ्रॉड करते हो बहुत लोगों के साथ, और ये बिल्कुल सच है, उसे पीछे मत पड़ा करो। स्टूडेंट्स के अगर कोई मना कर देता है तो उसको छोड़ दो, ठीक है। मतलब इरीटेटिंग होता है भाई वो लोग बहुत ही ज़्यादा। और अगर आप कोई नेटवर्क मार्केटिंग आप देख भी रहे हो तो यार इरीटेट करना बंद करो लोगों को, ठीक है। सो, इतनी सी वीडियो थी। बाकी मान लीजिए अगर फिलहाल ट्वेल्थ क्लास के अंदर अगर आप प्रिपरेशन करना चाहते हो CUET के एंट्रेंस एग्जाम्स की बेस्ट फैकल्टी के साथ, अगर आप पढ़ाई करना चाहते हो तो हम लोग आपकी पूरी प्रिपरेशन करवाते हैं। व्हाट्सअप नंबर डिस्क्रिप्शन के अंदर है, आप सिर्फ एक हेलो सेंड कर सकते हैं। अगर आपको demo videos सही लगे तो ज्वाइन करो, डेमो सही लगे तो आप बिल्कुल भी ज्वाइन मत करना हमारा कोर्स, बाकी आपकी मर्जी है, ठीक है। सो, uh, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए बाय बाय एंड टाटा।